Hello friends, आपका स्वागत है आपका अपने चैनल kanoon ka gyan with sk में। आज मैं आपको बताऊंगा कि जो 18 प्लस अनमैरिड कपल्स हैं उन्हें पुलिस होटल्स में तंग करती है, तो क्या वजह है उसके पीछे, क्या उनके लीगल राइट्स हैं, तो क्या उन्हें करना चाहिए एट अ टाइम। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, नजर डालते हैं आज के कंटेंट पे।
टॉपिक का नाम है हमारे rights of unmarried couple, unmarried couples के राइट्स। तो इसमें मैंने क्वेश्चन वाइज इसमें आज टॉपिक स्टार्ट किया है क्योंकि बहुत से क्वेश्चंस होते हैं अनमैरिड कपल्स के। तो चलिए आज उन क्वेश्चंस को देखते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस हैं और क्या उनके आंसर्स हैं लीगल तौर पे। तो पहला क्वेश्चन इसमें है, क्या एक अनमैरिड कपल hotel के रूम में एक साथ रुक सकते हैं, स्टे कर सकते हैं, क्या ये लीगल है या इलीगल है? तो फ्रेंड्स इसका मैं आपको बताऊं, ये पूरी तरह लीगल है। अगर कोई भी अनमैरिड कपल है hotel के रूम में रुक सकते हैं, लेकिन इसमें आपको मैं एक चीज और बता दूं, अगर स्टे के टाइम पे पुलिस आ जाती है तो ये उनकी ड्यूटी बनती है कि पुलिस को की इन्वेस्टिगेशन में साथ दें, लेकिन इस आधार पे कि वो लोग अनमैरिड हैं पुलिस उन्हें जो है डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती, टॉर्चर नहीं कर सकती है। तो पूरी तरह लीगली वो अनमैरिड जो कपल्स हैं hotel में रुक सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन, क्या अनमैरिड कपल्स hotel में एक दूसरे के साथ फिजिकल रिलेशन बना सकते हैं? तो हमारा आंसर है हाँ। 18 साल या 18 साल से ज़्यादा की एज है,
दोनों मेजर्स हैं,
मेल और फीमेल, तो अपनी सहमति से, अपनी कंसेंट से फिजिकल रिलेशन बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफी ज्यादा पूछा जाता है, यदि पुलिस ने अनमैरिड कपल को hotel में पकड़ लिया तो क्या करेंगे? आंसर इसका ये है, सबसे पहले तो hotel में जाने से पहले अपना ओरिजिनल आईडी प्रूफ आप अपने साथ ले जाना ना भूलें। दोनों कपल्स को ये मैंडेटरी अपना ओरिजिनल आईडी लेकर जाएं, जिससे कि जो आपकी एज है वो मेजर उससे साबित हो जाए। और उसके बाद भी आईडी प्रूफ दिखाने के बाद भी अगर पुलिस आपको टॉर्चर करती है तो आपके पास सबसे पहला चारा तो ये रह जाता है कि 100 नंबर पे आप तुरंत वहां कॉल करें कि हम अपनी सहमति से hotel में रुके हुए हैं और पुलिस आकर हमें तंग कर रही है। और अगर इससे भी बात नहीं बनती है तो आप सीनियर ऑफिसर से पुलिस के कंप्लेंट कर सकते हैं, जैसे एसएसपी, एसपी, एसीपी, डीसीपी, एसएचओ के यहाँ रिटर्न कंप्लेंट आप इन्हें अपनी भेज सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन इसमें यह है, अनमैरिड कपल्स को पुलिस ने पब्लिक प्लेस पे पकड़ लिया तो क्या करें? देखो, पहले तो पुलिस को देखकर भागो मत। अगर पुलिस वहां आती है, पुलिस जो क्वेश्चन पूछा आप उसका जवाब दो, लेकिन इतना ध्यान आपको रखना है कि आपकी वजह से पब्लिक प्लेस पे कोई दिक्कत ना हो। लेकिन अगर आप पब्लिक प्लेस पे कोई गलत काम करते हैं तो पुलिस को पूरा पूरा अधिकार है कि वो आपको अंदर कर सकती है। तो ये तो थे कुछ क्वेश्चंस। अब बात करते हैं कौन-कौन से कानून हैं जिसमें क्या-क्या अधिकार दिए हुए हैं। तो पहले तो बात करते हैं आर्टिकल 21 की। आर्टिकल 21 किसका? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का। आर्टिकल 21 क्या कहता है? Protection of life and personal liberty, यानी कि यह अनुच्छेद भारत के प्रत्येक नागरिक के जीवन जीने और उसकी निजी स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है।
यदि कोई अन्य व्यक्ति या कोई संस्था किसी व्यक्ति के इस अधिकार का उल्लंघन करने का प्रयास करता है तो पीड़ित व्यक्ति को सीधे उच्चतम न्यायालय तक जाने का भी अधिकार है। यानी कि आपको लीगली राइट है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने अधिकार दिया है पर्सनल लाइफ और लिबर्टी जीने का। अगर हम बाहर घूम रहे हैं सड़क पे, अगर हम अनमेरिड हैं, तब भी हमें पुलिस टच नहीं कर सकती है जब तक हम लॉ के अगेंस्ट नहीं जा रहे हैं। तो ये तो था आर्टिकल 21। अब बात करते हैं होटल एसोसिएशन क्या कहती है। होटल एसोसिएशन जो है इंडिया की, उसके अनुसार अनमेरिड मेल और फीमेल होटल के रूम में रह सकते हैं, कोई भी होटल आपको मना नहीं कर सकता। ऐसा कोई कानून नहीं है जो कि अनमेरिड कपल्स को होटल में रूम बुक करने से रोके। तो ये तो कहना है होटल एसोसिएशन का। लेकिन एक चीज़ मैं आपको इसमें लास्ट में बताऊं कि जो रेट्स वगैरह पड़ती हैं वो किस लिए ज़्यादा पड़ती हैं होटल्स में, क्योंकि जो प्रोस्टिट्यूशन है जो हमारे इंडिया में ये क्राइम माना जाता है, इस वजह से रेट्स ज़्यादा जो हैं पड़ती हैं। और अगर उस सिचुएशन में किसी होटल पे रेड पड़ी है प्रोस्टिट्यूशन को देखते हुए और उसमें कोई भी अनमेरिड कपल फंस जाता है, वो उसमें इन्वॉल्व नहीं है और वो अपनी कंसेंट से रुके हुए हैं, क्राइटेरिया है प्रोस्टिट्यूशन का, उसमें नहीं आने चाहिए। लेकिन अगर फिर भी पुलिस आपको तंग करती है, आप उस क्राइटेरिया में क्राइटेरिया में नहीं आ रहे हैं, तो आपके पास वही सारे कानूनन दाव पेच रह जाते हैं जो मैंने आपको पहले बताए हैं वीडियो में। लास्ट में नोट में मैंने एक चीज़ इसमें क्लियरली मेंशन की है, ना तो कोई ऐसा एक्ट है ना कॉज है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किसी लॉ में जो कि अनमेरिड कपल्स को होटल्स लॉजेज में होम स्टे करने से रोकता है। मगर ये अगर कोई अनमेरिड कपल को रूम नहीं देता है तो वो उसके जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसका वायोलेशन का जिम्मेदार माना जाएगा। तो ये तो थे कुछ कानूनन दाव पेच जो फेवर में जाते हैं अनमेरिड कपल्स के, अगर वो अकॉर्डिंग टू लॉ चलेंगे।
फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर लगता है वीडियो किसी के काम आ सकती है तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जाते जाते अगर आप लोगों की कोई क्वेरी हो या कोई सजेशंस हो, अगर आप लोग किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। Thank you.